नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि जो बच्चा गर्भ के अंदर है उसके लिंग का निर्माण, यानी कब उसका लिंग बनना स्टार्ट करता है, किस हफ्ते में बनना स्टार्ट करता है और किस मंथ तक ये बन के कंप्लीट हो जाता है, इसमें कितने हफ्ते का समय लगता है और कब आपको ये पता चल जाता है कि लिंग जो है बच्चे का वो बन चुका है। और इसमें जितनी भी बातें हैं डिटेल में वो सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि जिस दिन महिला कंसीव करती है बेबी, यानी जिस दिन उनको गर्भधारण हो जाता है उसी दिन ये डिसाइड हो जाता है कि बच्चे का लिंग क्या होने वाला है, क्योंकि मेल पार्टनर का जो क्रोमोजोम है वो फीमेल पार्टनर के क्रोमोजोम के साथ मिल जाता है, जिसकी वजह से लड़का और लड़की गर्भ में क्या होने वाला है इसका डिसीजन हो जाता है। तो कैसे होता है दोस्तों, जरा सा ये बता देती हूँ। देखिए दोस्तों, जब आपके एक्स क्रोमोजोम से मेल पार्टनर के बॉडी से आया हुआ वाई क्रोमोजोम मिलता है तो फिर लड़का बनता है, और अगर आपके एक्स क्रोमोजोम से मेल पार्टनर के बॉडी से एक्स क्रोमोजोम ही आया है तो ये दोनों का मिलान होके लड़की का निर्माण होता है। अब दोस्तों ये बता देती हूँ कि जब आप pregnancy के आठवें से बारहवें हफ्ते में रहते हैं तो इस समय आपके गर्भ में जो भी बच्चा है, लड़का है या लड़की है, उनके लिंग का निर्माण होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि सत्तर से अस्सी दिन के बीच में ये काम होना स्टार्ट होता है और इस काम को कंप्लीट होने में लगभग बीस हफ्ते का टाइम लग जाता है। यानी अगर बीस हफ्ते के बाद आप सोनोग्राफी करवाओगे और उस समय पेट में बच्चे का जो पोजीशन है वो सही रहेगा, यानी उसके लिंग का स्कैन अच्छे से हो सकता है, क्योंकि बच्चा जो है वो एक्टिव रहता है, पेट में इधर उधर घूमता रहता है। अगर लिंग को चेक करना है सोनोग्राफी के थ्रू तो उसका भी एक सही पोजीशन होता है। अगर इस पोजीशन में बच्चा है तो सोनोग्राफी के टाइम में पता चल जाता है कि बेबी बॉय है या फिर बेबी गर्ल है। अब आपने ये तो जान लिया कि किस महीने में, किस हफ्ते में और कितने दिन में बच्चे का लिंग निर्धारित हो जाता है दोस्तों। अब कुछ चीज़ें मैं ये भी बता देती हूँ कि देखिए दोस्तों, बहुत लोग ये मुझसे पूछते हैं कि सोनोग्राफी मैम कब कराना चाहिए, कब पता चलता है। तो इंडिया में तो ये बैन है, लेकिन फिर भी आपके इंफॉर्मेशन के लिए मैंने ये बात शेयर की है, लेकिन इंडिया के बाहर ये सारी चीज़ें अभी भी हो, होती हैं। लिंग परीक्षण होता है वहाँ पे गैरकानूनी नहीं है। इंडिया में ये गैरकानूनी है, आपको परीक्षण वगैरह के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, ये कानूनन अपराध है। लेकिन जब आप तीन महीने दस दिन कंप्लीट कर लेते हैं अपने pregnancy का, तो फिर अगर आप सोनोग्राफी कराते हैं तो वहाँ पे जो भी डॉक्टर हैं वो सोनोग्राफी करते हैं, उस समय अगर लिंग का सोनोग्राफी होता है तो पता लग जाता है कि बेबी बॉय है या फिर बेबी गर्ल।
लेकिन दोस्तों देखिए, यहाँ पे इंडिया में ये चीज़ बैन है, इसलिए डॉक्टर ये चीज़ आपके साथ शेयर नहीं करेंगे और कहीं पे भी इस चीज़ की सोनोग्राफी वगैरह नहीं होगी, इसलिए प्लीज़ मुझसे ये कमेंट मत करिएगा कि मैम ये चीज़ भी बता दीजिए, ऐसा मुझे भी पता नहीं है और इस बात को मैं बिल्कुल भी प्रेफर नहीं करती हूँ, रेकमेंड नहीं करती हूँ। लड़का और लड़की में कोई भी भेदभाव नहीं करना चाहिए, दोनों सिमिलर हैं और दोनों को अच्छे दृष्टि से पालने पोसने की और एक अच्छा आचरण देने की कोशिश करिए, यही हर पेरेंट का लक्ष्य होना चाहिए। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी है इसके लिए लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ज़्यादा अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करिएगा और मेरे दोनों ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा, इससे आपको मेरे डेली आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।